सर्दी के मौसम में बालों से लेके स्किन तक सब कुछ हो जाते हैं ड्राई और बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हो जाता है जब डैंड्रफ आ जाते हैं आपके बालों में। आज WINTER Selfcare Routine मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ में Bodycare, Haircare और skincare, वो भी किचन के सामान से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले हेयर ऑयल बनाएंगे बढ़िया सा। यहाँ पे मैंने मस्टर्ड ऑयल में डाला है प्याज और करी लीव्स। इसको अच्छे से ब्राउन होने देंगे और छन्नी से छान लेंगे, ठंडा होने देंगे तेल को, और जब थोड़ा हल्का गुनगुना रहेगा तो आप इसको स्कैल्प पे लगा करके अच्छे से मसाज करेंगे। मस्टर्ड ऑयल बहुत ही बेस्ट होता है आपके हेयर्स के लिए। अच्छा, ये जो हेयर ऑयल हमने बनाया है ये आपके हेयर ग्रोथ में बूस्ट करेगा, साथ ही साथ में जो डैंड्रफ ड्राइनेस है ना उसको भी रिमूव करने में काफ़ी हेल्प करेगा। आपको अच्छे से अपने स्कैल्प में मसाज करना है। मैंने मसाजर से मसाज किया है। सेकंड, यहाँ पे मैं बना रही हूँ हेयर मास्क। बहुत ही इफेक्टिव हेयर मास्क है। सबसे पहले यहाँ पे हम ले लेंगे कर्ड। अपने हेयर के अकॉर्डिंग लीजिएगा दही और ऐसा पका हुआ बनाना लेके आइएगा आप मार्केट से। ये बहुत ही ज़्यादा बेस्ट होता है हेयर मास्क बनाने के लिए। तो यहाँ पे दो बनाना मैंने डाला है और इसमें सबसे इम्पोर्टेंट डालने वाले हैं हम नीम लीफ पाउडर। तो ये जो नीम लीफ पाउडर है ना, एंटी फंगल है। आप इसको हेयर मास्क में जब डालोगे तो आपके स्कैल्प पे अप्लाई करने के बाद में डैंड्रफ या फिर कोई भी ऐसे फंगल इन्फेक्शन है तो उस सबको ये रिमूव करने में या फिर ठीक करने में काफ़ी हेल्प करेगा। कर्ड नरिश करेगा आपके हेयर्स को और बनाना एक जो है स्मूथ और शाइन देने का काम करेगा। यहाँ पे देखिए ऐसी कंसिस्टेंसी हो जाती है इसकी, थोड़ी सी स्लाइमी रहेगी। और अगर आप चाहें कि आपको बहुत ही ज़्यादा ठीक चाहिए तो ऊपर से दही आप मिक्स कर सकते हैं। इसको हेयर्स में हम अच्छे से अप्लाई करेंगे और आपको एक घंटा तो पक्का इस मास्क को अपने हेयर्स पे रखना है। इससे आपके बाल अगर झड़ रहे हैं वो भी नहीं झड़ेंगे और बहुत ही ज़्यादा ड्राई फ्रिजी हेयर हैं आपके तो वो भी ट्रीट कर देगा ये मास्क। बहुत ही बेस्ट हेयर मास्क है, ट्राई करना तो बनता ही है। तो यहाँ पे मैंने अप्लाई कर लिया। अब एक घंटे के लिए इसे मैं रखूँगी। उसके बाद में बनाते हैं हम बॉडी एक्सफोलिएटर या बॉडी स्क्रब। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव बॉडी स्क्रब है, ट्राई ज़रूर करिएगा आप कभी भी इसको। यहाँ पे मैंने काली सरसों ले ली है। काली सरसों को अच्छे से आप भून लेंगे, इस तरीके का हो जाएगा। ठंडा होने के बाद में हम इसे डालेंगे मिक्सर में। मिक्सी के जार में यहाँ पे मैं डाल ले रही हूँ और यहाँ पे डालने वाले हैं वाइल्ड कस्तूरी टर्मरिक। आप चाहे तो सादी हल्दी भी ले सकते हैं, ये डालेंगे तो बहुत अच्छा है। और एक थोड़ा सा छोटा चम्मच आप बेसन लेंगे और पानी डाल के इसको ग्राइंड कर लेंगे।
ऐसी कंसिस्टेंसी हो जाएगी इसकी। उसके बाद इसको निकालेंगे एक बाउल में, इसमें डालेंगे हम कोकोनट ऑयल। आप चाहे तो राई का तेल भी डाल सकते हो। और ये बॉडी स्क्रब ना सबसे बेस्ट है, सबसे हटके है। एक बार ट्राई करना, आपके अनवांटेड जो हेयर्स हैं ना वो भी रिमूव करने में हेल्प करेगा और स्किन के डेड सेल्स को तो बहुत ही अच्छे से ये रिमूव करता है। बहुत ही ओल्ड टाइम से हमारे घर में या हमारे यहाँ पे ये यूज़ होता हुआ आया है, सबसे बेस्ट है। तो यहाँ पे मैं इसे ले रही हूँ और यहाँ पे हैंड पे अच्छे से हम इससे मसाज करेंगे। आप जब पाँच से दस मिनट तक मसाज करोगे ना इससे, तो आपको फील होगा कि ये अपने आप से रिमूव होगा और आपके जो अनवांटेड हेयर्स हैं ना उसको थोड़े बहुत हेयर्स को ये रिमूव कर देता है। पूरे मैं नहीं कह रही हूँ रिमूव करता है, थोड़े बहुत रिमूव कर देता है, क्योंकि ऐसे झूठ बोल के आ, कोई फ़ायदा <laughs> नहीं है। तो यहाँ पे देखिए मैं इसे अप्लाई कर ले रही हूँ और मसाज कर रही हूँ। काफ़ी मसाज करने में थोड़ा टाइम लगता है, पर जब आप इससे रिमूव कर लोगे अच्छे से, जब पानी से इसे धो लेते हो ना, तो कमाल का एक ग्लो भी आ जाता है आपके स्किन पे। और साथ में जो हमने कोकोनट ऑयल डाला है ना, उससे ड्राइनेस नहीं होती है। तो यहाँ पे देखिए मैं इसे निकाल रही हूँ तो कितने अच्छे से निकल गया। और पानी से साफ़ करने के बाद में आप देख सकते हो स्किन से सारे डेड सेल्स निकल गए और कितना ग्लो कर रहा है हमारा स्किन यहाँ पे। अच्छा, इस मास्क को आप बॉडी पे कहीं भी अप्लाई कर सकते हो, आप इसको पैरों में भी अप्लाई कर सकते हो। ये जो पेडिक्योर मैनीक्योर कराते हो उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये अप्लाई कर लोगे तो। अब नेक्स्ट हम यहाँ पे बना रहे हैं अपना फेस मास्क, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट। एक बनाना बच गया था, वैसे ही बनाना आपको लाना है, उसको अच्छे से ग्रेट करना है। ऐसे छोटे वाले ग्रेटर से करोगे ना तो ऐसे बढ़िया से ग्रेट हो जाएगा, स्लाइमी कंसिस्टेंसी इसकी हो जाती है, तो आपको ग्राइंडर में डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक चम्मच बेसन डाला है, हनी डालेंगे थोड़ा सा, और इसमें हम वही वाइल्ड टर्मरिक डालेंगे, कस्तूरी हल्दी जो होती है वो डाल के मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद में आपको इसे अपने फेस पे लगाना है। और एक और चीज़ शेयर करती हूँ यहाँ बीच में ही, वो जो मैंने बॉडी स्क्रब बनाया था उससे आप लिप भी स्क्रब कर सकते हो, अपने लिप्स को भी एक्सफोलिएट कर सकते हो। यहाँ पे मैंने किया है, आपको दिखा रही हूँ। अब फेस मास्क हम अप्लाई कर लेते हैं। तो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा स्लाइमी इसकी कंसिस्टेंसी है, तो थोड़ा ना आप ओल्ड टी शर्ट ही पहन के ये सारी चीज़ें कीजिएगा, तो कपड़े ख़राब होने की कोई भी डर नहीं रहेगा। और थोड़ी डार्क टी शर्ट लीजिएगा, हल्के कलर की मत लीजिएगा। तो यहाँ पे देख सकते हो आप, इसे अप्लाई कर लिया और जब इसे रिमूव करेंगे ना तो कमाल का ग्लो आता है। और कमाल की बात ये है कि ग्लो आने के साथ साथ में सारी चीज़ें आपको आपके किचन में ही मिल जाती है, कोई भी एक्स्ट्रा खर्चा नहीं करना है आपको।
तो यहाँ पे ये वाली मास्क और ये skin care routine आप ज़रूर ट्राई करें। देन उसके बाद हम कर रहे हैं फुट केयर। यहाँ पे गर्म पानी लेना है, उसमें शैम्पू डालना है या फिर बॉडी वॉश डालना है और इसे अच्छे से अपने फीट के डेड स्किन को रिमूव कर लेंगे ताकि पैर फटने का डर ना रहे। अच्छे से क्लीन करेंगे। अब यहाँ पे मैंने शावर ले लिया है, अपना हेयर मास्क अच्छे से रिमूव कर लिया है। शैम्पू, कंडीशनर आप जो भी यूज़ कर सकते हो वो यूज़ करो। अच्छे से अपने बालों को धो और अपने पूरे जो भी आप रूटीन फॉलो करते हैं करिए। देन यहाँ पे मैं कर रही हूँ skin care. तो skin care में जो भी प्रोडक्ट मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किए हैं, ज़रूरी नहीं है आप भी उन्हीं का इस्तेमाल करें। आपके घर में जो भी अवेलेबल है, आप जो हमेशा से यूज़ करते आए हो वही प्रोडक्ट का इस्तेमाल आप कर सकते हो आराम से।
पहले मैंने मॉइस्चराइज़र अप्लाई किया, फिर ये मैं सनस्क्रीन अप्लाई कर रही हूँ। प्लीज़ सनस्क्रीन का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए, अच्छे से सनस्क्रीन ज़रूर लीजिए और अपने चेहरे पे हमेशा अप्लाई करिए। उसके बाद में यहाँ पे मैंने लिप सीरम लिया है, आप लिप बाम ले सकते हो। और हमारा सबका फेवरेट बोरो प्लस, बचपन से हम इसे यूज़ करते हुए आए हैं। आप इसे चाहे तो हैंड क्रीम की तरह, बॉडी लोशन की तरह या मॉइस्चराइज़र की तरह भी थोड़ा यूज़ कर सकते हो, बट सनस्क्रीन ज़रूर अप्लाई करना और इसे लगा के ज़्यादा धूप में मत बैठने लगना, ठंडी लगेगी तो घर में ही रहना। आप यहाँ पे देख सकते हो पूरा जो मेरा हाथ है वो कितना ग्लो कर रहा है। साथ ही साथ में सारे डेड स्किन सेल्स जो हैं वो निकल चुके हैं और बहुत ही बढ़िया लग रहा है। ऐसे टच करने में भी अच्छा लग रहा है, देखने में भी अच्छा लग रहा है, देख ही सकते हो। उसके बाद में यहाँ पे अपने पैरों का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो एड़िया जो है फटी नहीं रहना चाहिए। सबसे पहले यहाँ पे लगाएंगे बोरो प्लस, जहाँ पे आपको लग रहा है एड़िया फट रही है वहाँ पे, और उसके बाद सॉक्स पहनेंगे। सॉक्स पहनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहता है, इससे आपका सिक्योर रहेगा पैर अच्छे से। तो ये थी self care, winter self care routine. आपको पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तब तक के लिए नमस्कार।